हेलो एवरीवन। सो आज का डेली मार्केट अपडेट लेके मैं आ गया हूँ। So mostly as per the discussion, as per the script वैसे ही जा रहा है। मैंने क्लियरली बोला था फ्राइडे को अगर लॉस होता है तो मोस्टली मंडे फ़ायदा होता है। वैसे मंडे उतना इजी डे था नहीं, काफ़ी मस्त गैप डाउन खुला था मार्केट और फ्री फॉल हो गया 500 पॉइंट के आसपास। उसके बाद बैंक निफ्टी 200 पॉइंट के ऊपर रिवर्सल दिया और ऐसे ही थोड़ा सा वोलाटाइल रहा। इंडिया विक्स भी काफ़ी बढ़ के 4.1% आज भी बढ़ के 19 के वो फिर से चला गया है इंडिया विक्स। तो प्रीमियम भी ठीक ठाक ही मिल रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है अपन को। आगे के दो तीन दिन भी ठीक ठाक प्रीमियम है तो संभाल लिया जाएगा, हमारी जो भी स्ट्रेटेजी संभाल लेंगे। ठीक है, तो ओवरऑल ही हालाँकि थोड़ा सा वोलेटाइल था, अनफेवरेबल मार्केट था, फिर भी हमारे स्ट्रेटेजिस्ट ने अच्छे काम किए हैं। अगर आप लोग देखोगे तो स्पेशली बैंक निफ्टी प्रीमियम ने वन परसेंट फायदा दिया है। Bank Nifty volatile vaccine also earn one percent return. Even index alone survivor also earned zero point seven percent return today. So overall so far so good with 19.7 lakhs of capital, 0.3% का आरओआई आज हमारे स्ट्रेटेजिस्ट ने दे दिए हैं। Coming to our coming to our broker terminal, ये वन सीआर कैपिटल में 49,700 मतलब 0.5%, और यहाँ पे भी टू करोड़ कैपिटल में 1.32 लैक्स का प्रॉफिट मतलब 0.65%। तो इस टाइप का point four to point six के अंदर ऑलमोस्ट सबको ही प्रॉफिट मिला है। तो though it was not a favourable day but still we have managed well. उम्मीद तो है कि बाकी तीन दिन भी प्रॉफिट ही बुक करेंगे, but again nothing is on our hand. So the straddle premium अगर हम देखें तो थर्टी एट थ्री हंड्रेड के आसपास स्पॉट क्लोज हुआ है, और थर्टी एट थ्री हंड्रेड का अगर हम स्ट्रैडल का प्रीमियम देखेंगे तो स्ट्रैडल का प्रीमियम तकरीबन uh, कुछ तो let me refresh. तो स्ट्रैडल का प्रीमियम तकरीबन फाइव फाइव हंड्रेड सिक्सटी के आसपास से मैंने देखा था। हाँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं two seventy four, five eighty, five eighty के आसपास है। तो with this kind of VIX at 19, तो कल के एंडिंग तक, ट्यूसडे एंडिंग तक ये 580 का जो स्ट्रैडल प्रीमियम है ये तकरीबन 480 तक आ जा सकता है, मतलब 100 पॉइंट्स तो गिरेगा ही गिरेगा। तो ओवरनाइट अगर 20-30 पॉइंट्स भी अगर गिरता है तो इंट्राडे में भी 60-70 पॉइंट्स गिरने वाला है, जो कि हम ट्राई करेंगे कैच करने के लिए। ठीक है, तो कल मिलते हैं फिर। ये प्रेडिक्शन जो है कल भी प्रॉफिटेबल होना चाहिए, होता है कि नहीं होता है। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है तो शायद ना हो पाए, पर हो जाना चाहिए ये वाला टारगेट भी कल, मतलब प्रॉफिटेबली, मतलब ग्रीन पीएनएल ही मिलना चाहिए कल भी। लेट्स सी क्या होता है। ओके, सो मिलते हैं कल फिर, बाय बाय।